हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे egg count या महिला में पाने जाने वाले अंडे की अंडे के काउंट के बारे में जन्म से लेकर लेट फोर्टीज़ की एज तक। जब महिला का जन्म होता है, एक छोटी बच्ची का जन्म होता है, तभी उसके शरीर में जो अंडे होते हैं वो ईश्वर द्वारा दिए जा चुके होते हैं। तो ये बहुत ही अचंभित कर देने वाली बात होती है कि जब एक बच्ची का जन्म होता है तब से ही उसके अंडे तय हो जाते हैं और यही वो अंडे हैं जो वो अपने पूरे रिप्रोडक्टिव लाइफ में इस्तेमाल कर सकती है। जब महिला को पहली बार मेंसेस आते हैं यानी प्यूबर्टी के टाइम पे, तब तक वो धीरे धीरे अंडे घट के बस लगभग जो है चार से पाँच लाख तक ही रह जाते हैं और थ्रू आउट जो रिप्रोडक्टिव एज होता है उस दौरान वो सिर्फ 300 से 400 अंडे ही रप्चर हो पाते हैं इस इस ड्यूरेशन में। तो इसलिए हमारे अंदर रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी इसी पे डिपेंड करती है कि हमारे अंदर अंडे की काउंट्स कितने हैं, जिसे हम ओवेरियन रिजर्व कहते हैं। और ये हर महिला में अलग-अलग होता है, जिसको अलग-अलग जांचों के द्वारा पता किया जाता है कि किस उम्र में किस महिला के अंदर कितने अंडे शेष बचे हैं। इसके लिए हम डिफरेंट टेस्ट करते हैं, जो कि ब्लड टेस्ट हो सकता है, अल्ट्रासाउंड हो सकता है, और हम एज के अकॉर्डिंग भी डिसाइड करते हैं कि लगभग कितने अंडे किस महिला में उपलब्ध हो सकते हैं। और ये एक बहुत बड़ा मार्कर होता है जिससे हम पता कर सकते हैं कि एक फ़ीमेल के अंदर Fertility कितनी बची हुई है। और इसलिए ये भी कहा जाता है कि सबसे उत्तम एज जो होती है प्रेगनेंसी के लिए वो 20 से 30 साल की उम्र होती है। 30 साल की उम्र के बाद अंडे की काउंट्स कम होने लग जाते हैं और 35 के बाद इसकी गुणवत्ता और काउंट दोनों में ही तेज़ी से गिरावट आने लग जाता है। धन्यवाद।